हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ में दोस्तों देख सकते हैं आप चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग में दोस्तों फिर से एक नई भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। दोस्तों ये छत्तीसगढ़ के जिला गरियाबंद ज़िले के लिए ये विज्ञापन जारी किया गया है। तो दोस्तों इसमें कौन-कौन से ज़िले के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है और कौन अप्लाई नहीं कर सकता, क्या योग्यता चाहिए, कितना पोस्ट है, सारी जानकारी दोस्तों हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी पदों में यहाँ पर भर्ती किया जाना है, जिसमें जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती है, स्टाफ नर्स की हैं और यहाँ पर स्टाफ नर्स अलग अलग से जैसे कि एनआरसी, जिसमें दोस्तों पदों की संख्या भी देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर की सत्रह पदों में भर्ती किया जाना है, स्टाफ नर्स की बीस पद हैं और यहाँ पर स्टाफ नर्स है एनआरसी की यहाँ पर दो पद हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों बहुत सारे पद हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्रोग्रामर एसोसिएट की भी भर्ती किया जाना है। बहुत से यहाँ पर ANM, LT, laboratory technician, ब्लड मैनेजर या के लिए यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर टोटल बात करें यहाँ पर पदों की तो यहाँ पर टोटल अठारह पदों में यह भर्ती किया जाना है और पदों की संख्या की बात करें तो दोस्तों टोटल पचहत्तर पदों में यह भर्ती किया जाना है। तो दोस्तों आपके लिए क्या क्या योग्यता होना चाहिए, चलिए वो हम बता देते हैं। तो दोस्तों इसमें बहुत से ऐसे पद हैं जिसमें आठवीं, दसवीं और बारहवीं वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब फटाफट से हम आपको इसमें का योग्यता बता देते हैं। तो दोस्तों इसमें फर्स्ट में तो देख सकते हैं, इसके बाद दोस्तों हम आपको बताएंगे इसमें आवेदन कैसे करना है उसके बारे में और आपके लिए क्या आयु सीमा होना चाहिए, पूरा जानकारी दोस्तों हम आपको डिटेल देने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में पूरा अंत तक आप बने रहिए। तो दोस्तों फर्स्ट में देख सकते हैं आप नर्सिंग ऑफिसर, इसके लिए दोस्तों टोटल सत्रह पद हैं और इसमें दोस्तों कैटेगरी वाइज पदों की संख्या को डिवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं। और इसमें दोस्तों आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, तो दोस्तों यहाँ पर बीएससी नर्सिंग और जीएनएम कोर्स पास्ड होना चाहिए, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी सोलह हज़ार पाँच सौ तक आपकी सैलरी रहेगी। और इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर स्टाफ नर्स है जिसमें आईसीसीयू और स्टाफ नर्स है एनआरसी की भर्ती किया जाना है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर टोटल बीस पद हैं। और इसमें दोस्तों योग्यता की बात करें तो दोस्तों बीएससी नर्सिंग और जीएनएम दोनों में सेम मांगा गया है और दोनों की सैलरी भी सेम है, सोलह हज़ार सोलह हज़ार तक है। और यहाँ पर आईसीसीयू की सोलह हज़ार पाँच सौ तक इसमें सैलरी रखी गई है। इसी प्रकार दोस्तों प्रोग्रामर एसोसिएट पीएचएन के भी यहाँ पर भर्ती किया जाना है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर इसकी सैलरी बहुत अच्छी खासी है, यहाँ पर देख सकते हैं तीस हज़ार प्रति मंथ इसमें रखा गया है। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर एमओ आयुष जिसमें और यहाँ पर फीमेल के लिए और मेल के लिए भी यहाँ पर भर्ती किया जाना है, इसमें भी पर मंथ यहाँ पर पच्चीस हज़ार तक सैलरी जाती है। इसमें योग्यता की बात करें तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर बी एच एम एस और B A M S, B U M S ये आप डिग्री होना चाहिए आपके पास, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर ANM LT, यहाँ पर लैबोरेटरी टेक्नीशियन, फिजियोथेरेपिस्ट, यहाँ पर ब्लड मैनेजर डाटा, या इस प्रकार से बहुत से पद में इसमें भी भर्ती किया जाना है। और यहाँ पर दोस्तों इसमें सैलरी भी बहुत अच्छी खासी है, आप देख सकते हैं सैलरी भी इसमें अंकित किया गया है। और इसमें यहाँ पर ANM course पास होना चाहिए आपके ANM के लिए। और इसी प्रकार DMLT और BMLT, यहाँ पर पैथोलॉजी इन पैरामेडिकल कोर्स होना चाहिए आपका LT के लिए। और इसी प्रकार दोस्तों लैबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए भी आपका DMLT और BMLT होना चाहिए, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। इसी प्रकार यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों अटेंडेंट NPHCE, इसके लिए दोस्तों योग्यता की बात करें तो बारहवीं पास है, बारहवीं पास इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सैलरी भी देख सकते हैं, यहाँ पर सैलरी भी दिया गया है। यहाँ पर सपोर्ट स्टाफ की, यहाँ पर जिसमें हाउस कीपर जिसमें आठवीं पास है, इसमें भी सैलरी अच्छी खासी है। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर क्लीनर के लिए भी भर्ती है, जिसमें भी आठवीं पास ही मांगा गया है, यहाँ पर 8,800 तक इसकी भी सैलरी है। इसी प्रकार दोस्तों सेक्युरिटी गार्ड की भी भर्ती है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर टेंथ पास मांगा गया है, इसमें दोस्तों 10,000 तक इसमें पर मंथ आपकी सैलरी रखी गई है। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर लैबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए ब्लड बैंक के लिए भी है, जिसमें 14,000 तक इसकी सैलरी रखी गई है। इसमें दोस्तों योग्यता की यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन और डिसरेबल क्वालिफिकेशन आप स्क्रीन में देख सकते हैं, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। और इस पीडीएफ का लिंक भी दोस्तों आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर ब्लड बैंक काउंसलर की भी भर्ती है और आईसीटीसी लैब टेक्नीशियन की भी भर्ती है, जिसमें भी योग्यता और यहाँ पर वेतन भी दिया गया है, आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा या फिर आप पीडीएफ में अच्छे से देख सकते हैं। और इसमें दोस्तों कुछ दिया गया है जिसमें दिशा निर्देश है, जिसे आप आराम से पढ़ लीजिएगा इस पीडीएफ को डाउनलोड करके, ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए। और दोस्तों इसमें आयु सीमा, चलिए हम आयु सीमा बता देते हैं। आयु सीमा की बात करें तो दोस्तों आपका 18 वर्ष से अधिकतम 70 वर्ष चिकित्सीय पद हेतु आपका 64 वर्ष प्रबंधकीय पद हेतु होगी। और इसमें दोस्तों 1/1/2021 को के आधार पर आपके आयु की गणना की जाएगी, ये आप ध्यान देंगे। और दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं क्या क्या बोला गया है, जिसमें 10वीं की अंकसूची या 8वीं की अंकसूची से आपके जन्म जन्म को यहाँ से देखा जाएगा, आपका जन्म प्रमाण पत्र उसी में आपका किया जाएगा। और दोस्तों इसमें आवेदन की प्रारूप भी दिया गया है। इसी आवेदन के प्रारूप, चलिए हम आपको आवेदन का प्रारूप दिखा देते हैं। और इसमें कुछ दिशा निर्देश बहुत सारे दिए हुए, इसे आप आराम से पढ़ लीजिएगा। और ये संविदा पदों के लिए भर्ती है दोस्तों, जिसमें दोस्तों ये आवेदन का प्रारूप है। इसी आवेदन को प्रारूप को आपको भरना है, फिर आपको दोस्तों ये आवेदन करना है। और ये आवेदन दोस्तों आपको चलिए किस प्रकार से करना है ये भी हम आपको बता देते हैं। इसमें आवेदन आपको देख सकते हैं 30/6/2021 को शाम के 5 बजे तक आपको पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पर दिया गया, देख सकते हैं चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला गरियाबंद छत्तीसगढ़ में आप कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों कोई भी गलती नहीं करना है। अगर कोई गलती किया जाता है तो आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, ये भी आप ध्यान देंगे। तो ये थी दोस्तों आज की रिक्वायरमेंट की जानकारी। तो चलिए दोस्तों इसी प्रकार फिर से हम नए वीडियो लेकर आएंगे आपके साथ। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियोस हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे आप फिर से एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।